बेकरी से कई गुना बेहतर burger bun बनाएं घर पर, बहुत आसान, बहुत सॉफ्ट और बहुत मज़ेदार बनेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। तो कैसे हैं माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सॉफ्ट बन की रेसिपी। तो आइए मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। buns रेडी करेंगे, उसके लिए एक अंडा इसमें बाउल में हम शामिल कर दिए, चीनी और नमक शामिल कर देंगे एक एक चम्मच, और इसमें ऑयल शामिल कर देंगे दो बड़े चम्मच। इन सबको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें यानी कि शुगर और नमक आपस में मिक्स हो जाए, शुगर जो है वो डिज़ोल्व हो जाए। अच्छी तरीके से शुगर हमारी मिक्स हो चुकी थी अंडे में। इसमें हम ईस्ट शामिल कर देंगे एक बड़ा चम्मच। इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से और इसमें नीम गर्म पानी शामिल कर देंगे, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। अब इसमें हम मैदा शामिल कर देंगे दो कप, जिसको अच्छी तरीके से हमने छान लिया था। अब इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। पानी उतना लीजिएगा जितना आटा हम अच्छी तरीके से गूंद सकें। तो आटे को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और गूंद लेंगे। हमें सॉफ्ट डो बनाना है क्योंकि हमें बन सॉफ्ट चाहिए, इसलिए हमें अच्छी तरीके से गूंदना है आटे को। अब इसको काउंटर पर आटे को रख देंगे और पाँच से दस मिनट के लिए आटे को अच्छी तरीके से हम गूंद लेंगे। इससे हमारे burger के बन बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छे बनेंगे। तो अच्छी तरीके से डो को हमने गूंद लिया तो सॉफ्ट डो हमारा बन गया है। अब इसको हम राइस होने के लिए रख देंगे ताकि साइज़ में डबल हो जाए। तकरीबन एक घंटा हमें लग चुका था डो को डबल होने में। अब एक पंच मारेंगे डो में। अब इसको अच्छी तरीके से हम गूंद लेंगे दोबारा। फिर इसके हम छोटे छोटे पीसेस कर देंगे, इक्वल साइज़ में हम छः पीस करेंगे इसको। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। तो डो को अच्छी तरीके से हमने डिवाइड कर लिया था छः सौ में। अब इसको एक पेड़ा लेंगे, इस तरीके से हम इसको राउंड करेंगे, पेड़े की शक्ल में इसको हम इस तरीके से बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बेकिंग ट्रे लिया था जिसके ऊपर हमने बटर पेपर इस तरीके से रख दिया था। ऑयल से ग्रीस कर लेंगे अच्छे तरीके से। और सांचे हमने लिए थे इक्वल साइज़ के, आप चाहें तो सांचों के बगैर भी इसको buns को बेक कर सकते हैं ओवन में। अब इसको हम राइस होने के लिए रख देंगे बीस से पच्चीस मिनट के लिए। अच्छी तरीके से ये हमारा राइस हो गए थे buns. तो यहाँ पर हम बनाने जा रहे हैं एक वॉश, जिसके लिए एक बाउल में हम अंडा शामिल कर देंगे, थोड़ी सी चीनी, थोड़ा सा नमक, इन सबको अच्छी तरीके से हम फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे। buns के लिए एक वॉश रेडी हो गया है। अब इसको हम अप्लाई करेंगे buns के ऊपर। तो केयरफुली buns के ऊपर हम ब्रश की मदद से अप्लाई करेंगे एक वॉश को। तो एक ट्रे में हमने पांच buns रख दिए थे, आप चाहें तो अपनी ट्रे के मुताबिक ऐड कीजिएगा। अब buns के ऊपर अच्छी तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे सफ़ेद और काले तिल। तो हमें सारी buns पे इस तरीके से स्प्रिंकल कर दिया। अब इसको हम बेक होने के लिए रख देंगे। आप अपने मन के मुताबिक बेक कीजिएगा। बीस से पच्चीस मिनट के लिए हमने इसको बेक किया है। तो ये देखिए ज़बरदस्त से buns हमारे बन के रेडी हो चुके हैं। तो देखिए माशाल्लाह से कितने परफेक्ट सॉफ्ट हमारे बन बन के रेडी हो चुके हैं। बहुत ज़बरदस्त और बहुत सॉफ्ट बन। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो जिस तरीके से हमने बनाया, अगर आप भी इस तरीके से रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगे तो आपके भी बहुत ही मज़ेदार और सॉफ्ट बन burger बन के रेडी होंगे इंशाल्लाह। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे और मेरी फैमिली को दुआ में याद ज़रूर कीजिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।